एक व्यक्ति पहुंशता है संत महत्मा के पास उनके सरण में पहुंशने के बाद वो उनसे दिख्छा लेने के बाद पूर नुरुस्प से साकाहार वृत का पालून करने लगता है चूंकि वो बड़ाबर मांसाहार किया करता था उसे बीच-बीच में ऐसा मन हुआ करता था क मैं जाओं मांसाहर को ग्रहन करूं ऐसा परिस्थिति देख के उस महत्मा ने उस बाबा ने उस व्यक्ति को कहा कि बेटा देख इस संतुष्टी की प्राप्ति के लिए तुम साल में वर्स में केवल एक बार मांसाहर करता था परन्तु जो और लोग थे इसकी गहराई को नह जानते थे उन्होंने क्या समझा कि ये एक दिन जो एक विशेश अफसरा था इस दिन मांसाहर ग्रहन करना ही सबसे सुब काम है उन्होंने प्रचार कर दिया कि इस दिन साल के इस विशेश दिन मांसाहार करना उभी भवान को चढ़ा के बहुत ही सुब होता है और लोगों में इसका ऐसा जुनून सबार हुआ कि बलिपर्था उस दिन से सुरू हो गई तो आपने देखा कि कैसे एक साधारन सी बात को बढ़ा चरह के हम अपने धर्मों में इसका पालन करने लगते हैं और फिर अंधभक्त बनके दूसरों को भी भटकाते हैं आज की वीडियो में हम यही देखेंगे कि बहुत सारी ऐसी अवधारना हैं बहुत सारी ऐसी समाजिक परमपरा हैं जो हम रोज जिन्दगी में रोज मर्रा के जिन्दगी में निभाते हैं जिसके पीछे का कारण बहुत ही सपस्ट आ बहुत ही अच्छा है उसे हम लोगों ने दूसित कर दिया है तो चलते हैं आज के वीडियो पे नमस्कार मैं संजित कुमार गिया आपका फिर से सौगत करता हूँ मेरे चैनल जड़ा सोचो ऐसा क्यों में और आज की वीडियो में हम जानने वालें बहुत सारी ऐसी परमपराओं का जिसके पीछे का कारण बहुती इस पर्ष्ट अब बहुती सुगम था लेकिन अंदभक्ती ना समझी और स्वार्थ पूर्ती के कारण हम इसे गलत तरीके से निभाने लगे करने लगे और साथ ही इसका दूस परचार भी करने लगे और कमाल की बात है इस आधुनी क्यूग में हम उसका पालन भी कर रहे हैं चलिए सबसे पहले सामाने बात में आप लोग सामने रखना चाहूंगा जो कैसे आज का परमपरा बन चुका है मैट्री का रिजल्ट आता है सभी बच्चे बहुत खुष कि रिजल्ट बहुत अच्छा इस बार था अधिकतर बच्चे पास हो गये थे कुछ प्रथम स्रेणी फर्स डिविजन था किसका सेकेंड था कोई थर्ड था बहुत कमी बच्चे फेल हुए थे जो नहीं पढ़ेंगे और नहीं एक्जाम में कुछ लिखेंगे तो उनको भी फेल होने से कौन बचा सकता है मैं अगले वीडियो में आपको जरूर ये बताने वाला हूं कि किसी बच्चे का पड़िच्छा अच्छा देने के बाद भी उसके पुर्णांक कम क्यों आते हैं चले चलत किये उसी बीच में होता क्या है दो परोसी पहुंसते हैं एक परोसी पहुंसता है उसकी बेटी बहुत अच्छे नमरों से पास हुई थी वह अंदर से बहुत खुष था वो घर से मिठाई लेके आता है कि अपने सिक्षक गण को मिठाई बांटा जाएगा तो इसकूल कि मिठाई खीलानना था वह अपने बच्चे की डीजल्ट से बहुत खुष था लेकिन जब उसने देखा कि उसका परोसी निटाई खिला रहा तो इसके अंदर एक एग भावना कहींने के लिए सो अफ कर्ते हुए वांपने पॉकचल से 500 निकलता है अब 500 का नोंट निकाल के देता है सामने वाली सिक्षक को काता है सर मेरे तरप से आप मिठाई खा लीजिएगा अब सोचने की बात है कि सिक्षक भाई कितना मिठाई खाएगा सभी गार जेन अगर मिठाई देने लगें कितना खाएगा वैसे ही सुगर का प्रॉब्लम अब देख रहे हैं हर जगा है तो सिक्षक को तो एक आइडिया मिल गया एक अभिभावक के कारण अब अगला जो भी अभिभावक आया है चाहे बच्चे फर्स्ट हो सेकेंड हो थर हो पास तो हो चुके हैं तो उन्होंने कहना सुरू कर दिया देखो फलाना आदमी आया था मुझे देख 500 रुपया देखे गया है तू भी कम से कम 200 निकाल 400 निकाल 500 निकाल और इस चक्कर में परमपड़ा सा चल गया जबकि इसका शुरुआत बहुत ही अच्छे दिल से एक सुबकामना हे तो हुआ था मिठाई खिलान बच्चों का बहुत अच्छी तरीके से ख्याल रखते हैं और रखना चाहते हैं बहुत कम ही ऐसे माता पिता होंगे जो अपने बच्चों के पीछे एक जवाब देही नहीं लेते हैं और नतीजा उनको मिलता है निकट भविस में लेकिन मैं आप चल रहा हूँ दहेज प्र एक पडिवार अपने सुएक्छा से जिसका सामर्थ है वो दिये जितना उनको देना था और एक पडूसी हो या कोई वेक्ति हो उसका एक्जामपल देता है देखो उसको इतना मिला मुझे भी इतना चाहिए अब यह लालच यहां पर आ गया हम मानवता के नाते अपने इस स बच्ची के जरूत के हिसाब से उसे कुछ देता है बहुत माता-पिता ऐसे हैं जो अपने बेटी के पढ़ाई के लिए उसकी अच्छी सिक्षा-दिक्षा के लिए अपना सर्वस्त लगा देता है उसके पास कुछ नहीं रहता अब वो जब विवा के दौरान उससे ऐसे कर्ज के बोज के अंदर दब जाता है अब फिर बाद में बहुत सारे ऐसे अभी भावक ये सोच के फस जाते हैं यार बच्ची के पीछे इतना खर्चा करूँ फिर साधी बिवा में इतना मांगेंगे कहां से लाओंगा तो इस परकार से बच्ची का पढ़ाई लिखाए ही कि बहुत हद तक पीछे रहा जाता है बेटों को इंग्लिस मीडियो में पढ़ा है जाता है बच्चीयों को सरकारी स्कूल में ताकि इसके साधी बिवाक खर्चाबी से बचे आइसकारन से बच्चीयों को जो मिलना चाहिए वो नहीं मिल पाता तो सोच बदलने का समया चु ना कि उसके नाम पे कोई बारगेनिंग शुरू कर दे अपने बेटे का सौधा न करें जो भी पड़मपढ़ा जिस कारन से सुरू हुआ उस कारन को बढ़करार रखना चाहिए उसको मेंटेन करना चाहिए उसे दूसित ना होने दे और जहां तक बेटियों की पढ़ाई औ उसे स्वच्छंद छोड़ देना नहीं होता मैं इसे पिछली वीडियो में भी बता चुका हूँ कि आजादी का अर्थ है कि आप कोई भी काम करने के लिए स्वतंतर हो आपका चौईस है कि आप कोई काम को चुलो आप कहोगे मैं कोई काम ही नहीं करूंगा या करूंगी त दंडिता में चला जाता है तो आपके अपने बच्चों के आजादी पे ध्यान रखना है उन्हें आजादी का आर्थ भी बताना है तो आपके चाहे बेटे हो या बेटिया हो या कोई भी हो उसके उपर थोड़ा नियंतर न रखना जोड़ी है वो गलत रास्ते पे नहीं गरत लोगों के प्रभाव में ना आ जाए ये उनको बच्पन सहीं सिखाना है और बेटी बेटा को एक समान समझना है और ये जिस दिन हम ये समझ जाएंगे तो दहेज पर्था स्वता समाप्त हो जाएगा एक उपहार देने की पर्था एक दहेज पर्था बन लिया जिस ये एक अलग मुद्दा है लेकिन दहेज पर्था किसी में भी वाजिब नहीं है देन लेन स्वेक्षा से एजए गिप्ट का अगर कोई कर रहे हैं उनकी मरजी है उनकी इक्षा है उसमें कोई दिक्कत नहीं है लेकिन ये आपसी दो परिवारों का मिलने का समय होता है ना ही बेटी वाले हो तो आप जहलते हो और जब बेटा वाले बनते हो तो सामने वाले को दुख देते हो ये सब काम होना चाहिए नहीं होना चाहिए आप लोग बहतर समझ रहे हैं बस अपने समझदारी को सामने रखके काम करें ना कि लालच को तो उमीद है कि हमारे समाज में फ स्वस्त रहें सुरक्षित रहें जैहिंद धन्यवाद